हे गाइस, होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। गाना सुना ना, आइए आपका इंतजार था। जी हाँ, डीबीटी हमेशा की तरह इस बार भी सरप्राइज करता हुआ। सो ध्यान से देखिए इस एग्जाम को, ये वही एग्जाम है जो हर बार अपने नोटिफिकेशन, एग्जामिनेशन फॉर्म्स और रिजल्ट्स के साथ सरप्राइज करता रहा है। इस बार भी ये नोटिफिकेशन जल्द ही जारी कर दिया गया है और एग्जामिनेशन डेट के बारे में भी आपको अनाउंसमेंट दे दी गई है। सो एनटीए कंडक्ट कराएगा इस एग्जाम को। पब्लिक नोटिस जो आप देख पा रहे हैं इलेवेंथ ऑफ मार्च को डिसाइड की गई है कि online application graduate aptitude test यानी GATE बी की जो बायोटेक्नोलॉजी और biotechnology eligibility test B E T दो हज़ार बाईस के लिए अनाउंसमेंट हो चुका है। ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट जो कि GATE बी और बी ई टी जो कि DBT JRF पहले कंडक्ट करा, DBT JRF के नाम से भी जाना जाता है, वो दोनों एग्जाम्स के इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिए गए हैं। जिसमें अगर हम बात करें सो पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए GATE बी होता है और junior research fellowship D B T J R F के लिए आपको बेट यानी कि बायोटेक्नोलॉजी एलिजिबिलिटी टेस्ट देना पड़ेगा। Duration of online registration and submission of online application यानी कि इलेवेंथ मार्च से थर्टी फर्स्ट मार्च है पाँच बजे तक, यानी मार्च तक आपको फॉर्म सबमिट कर लेना है। लास्ट डेट जो सबमिशन की है एग्जामिनेशन फी या उस जो भी नेट कार्ड या नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड के साथ पेमेंट कर रहे हैं, सो उसके लिए इकतीस मार्च को रखा गया इलेवन फिफ्टी पी एम तक। Correction in the particular application form जो है वो एनटीए वेबसाइट पर डिस्प्ले किया जाएगा अगर कुछ गलती होगी तो। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो रखा गया twenty third of April Saturday को रखा गया है। सो, क्या बात है, अगर आप यहाँ से देखोगे तो आपके पास जो अवेलेबल टाइम है आज जो है वो है ग्यारह ग्यारह के हिसाब से लगभग लगभग तेईस दिन उसमें मिलेगा अप्रैल में, और बीस से तेईस दिन, बीस दिन यहाँ है तो कुल मिला जो कि चालीस दिन आपके पास टोटली अवेलेबल है DBT JRF के लिए। डेट ऑफ एग्जामिनेशन तेईस अप्रैल नोट डाउन कर लीजिएगा भैया। और ड्यूरेशन आपको पता ही एक सौ अस्सी मिनट तीन घंटे का। GATE बी का जो टाइमिंग है वो नौ से बारह है और बी टी की टाइमिंग तीन से छः रखी गई है। कंप्यूटर बेस्ड मोड में होगा और mode of question paper English होगा, इन्होंने स्पेसिफिकली यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। और बाकी चीज़ें सिलेबस इंफॉर्मेशन बुलेटिन में दी गई है, तो इंफॉर्मेशन बुलेटिन से आप सिलेबस देख सकते हैं। जो फीस रखी गई है GATE बी के लिए unreserved O B C non creamy layer और ई डब्ल्यू एस के लिए बारह सौ है और S C S T P W D के लिए सिक्स हंड्रेड है। बेट के लिए भी वही है बारह सौ और छः सौ, और अगर आप दोनों भरते हैं तो चौबीस सौ आपके लिए GATE बी और बी टी दोनों के लिए है और S C S T P W D के लिए ट्वेल्व हंड्रेड है। सो ये कंडीशंस है। अगर आप भरना चाहते हैं, कैंडिडेट्स जो अप्लाई करना चाहते हैं, आप ऑनलाइन मोड में ही सिर्फ करना है। ये फॉर्म डेट आपको बता दूं एक बार फिर से, आप इकतीस मार्च से पहले ही आप भर सकते हैं।
और एक ही एप्लीकेशन जो है आप सबमिट करिएगा, एक से ज़्यादा एप्लीकेशन में भी रिजेक्टेड हो जाएंगे। जो वेबसाइट आपको विजिट करनी है वो आपको D B T N T A dot A C dot in या N T A dot A C dot in पे जा सकते हैं। अगर कोई दिक्कत है, क्वेरीज है, तो आप D B T at the rate N T A dot A C dot in पे मेल कर सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर भी यहाँ पे दिया गया है, दैट इस हेल्पलाइन नंबर से आप अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं। सो जी ये रहा आपका नोटिफिकेशन जो एन टी ए ने D B T D R F examinations के लिए लागू कर दिया गया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग पढ़ाई करके इस एग्जामिनेशन को जल्द से जल्द क्रैक करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.